रूस की तरफ से नेचुरल गैस की सप्लाई रोके जाने की वजह से देश की सबसे बड़ी गैस कंपनी गेल को नेचुरल गैस की भारी किल्लत का सामना करना पड़ रहा है और ज़रूरत पूरा करने के लिए स्पॉट मार्केट से नेचुरल गैस खरीदी जा रही है। माना जा रहा है कि नेचुरल गैस की कमी की वजह से गेल के पेट्रोकेमिकल प्लांट पूरी क्षमता से काम नहीं कर पा रहे हैं। रूस की कंपनी गैजप्रॉम ने 2022 की शुरुआत से गेल के लिए नेचुरल गैस की सप्लाई रोक दी है। सप्लाई को दोबारा शुरू किया जा सके इसके लिए भारत रूस के साथ बातचीत कर रहा है, लेकिन माना जा रहा है कि सप्लाई दोबारा शुरू अभी हाल फिलहाल में नहीं हो पाएगी। सर, कब तक उम्मीद करें ये सप्लाई कब तक शुरू हो पाएगी?
शुभ मनी सेंट्रल में आप सबका स्वागत है। ये खबर इसलिए महत्वपूर्ण है हमारे लिए जानना क्योंकि अगले 12 महीने तक या अगले एक साल तक भारत में एलएनजी की किल्लत रहने वाली है और इसके जिस तरीके के आसार और संकेत मिल रहे हैं उस हिसाब से आ, भारत की जो सबसे बड़ी गैस सप्लायर है गेल, उसे गैस मिलने की उम्मीद नहीं है। किस्सा कुछ इस तरीके का है कि गैस को प्रतिदिन गेल को इस समय प्रतिदिन साढ़े आठ से नौ मिलियन स्टैंडर्ड क्यूबिक मीटर की गैस की कमी कमी पड़ रही है सप्लाई करने में। लगभग 20 परसेंट के आसपास गैस की सप्लाई गैसप्रॉम ने बंद कर दी है। पिछले साल मई में जब युद्ध शुरू हुआ था उसके बाद गैसप्रॉम से गेल को आने वाली गैस की सप्लाई रुक गई थी। सप्लाई इसलिए रुकी थी कि गैसप्रॉम की एक जर्मनी की सब्सिडरी है, जिस सब्सिडरी से ये गैस गेल को आती थी एलएनजी टैंकर्स के जरिए, एलएनजी शिप्स के जरिए। इस सप्लाई के बंद होने के बाद गेल लगातार स्पॉट मार्केट से गैस उठाने की कोशिश कर रही है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय बाजार में गैस की आपूर्तियां सीमित हैं और इसलिए गेल को, को पर्याप्त गैस नहीं मिल पा रही और जो गैस गेल गैस स्पॉट मार्केट से लेकर आ रही वो महंगी है और उसका नुकसान भारतीय उपभोक्ताओं को भी उठाना पड़ रहा है और भारत और गैस की आपूर्ति में भी कमी आ रही है। ताज़ा आंकड़ा ये बता रहा है कि गैस महंगी खरीदने के कारण गेल के नेट प्रॉफिट में 46 परसेंट का, का लॉस हुआ है, क्योंकि गै, जो गैस की आपूर्ति थी उपलब्ध थी वो नहीं थी। अब जो परिस्थिति बन रही है, गेल ने पिछले छः महीने में सात महीने में दुनिया में काफ़ी कोशिशें की हैं, स्थायी तौर पर कोई गैस का आपूर्तिकर्ता गेल को उपलब्ध नहीं हो रहा है। गेल को फिलहाल स्पॉट मार्केट पर भी नहीं निर्भर रहना पड़ेगा। उसके बाद भी इस बात की गारंटी नहीं है कि भारतीय बाजार में में, में गैस की आपूर्ति पर्याप्त रूप से हो पाएगी। इसलिए आने वाले छः महीनों में सी एन एल एन जी से जुड़े हुए जितने भी गैस प्रोडक्ट हैं, चाहे वो पी एन जी हो या सी एन जी हो, इनकी कीमतों में बढ़ोतरी होती रहेगी और वो भी गैस की कमी बनी रहेगी। उद्योग जिनके कोटा तय है उन्हें तो गैस की आपूर्ति होती रहेगी, लेकिन बाकी जगह गैस की किल्लत हो सकती है।